बात करेंगे भारत के विदेशी मुद्रा भंडार की बालब भर चुका है और मोदी सरकार के कारकाल में ये एक बड़ी उपलब थी है भारत का विदेशी मुद्रा भंडार भंडार पांसो चौतेस अरब डॉलर के पार पहुंच गया है और इससे भारत करीब 14 महीने के आयाद बिल चुका सकता है इसका मतलब यह हुआ कि अगर भारत के पास विदेशी पैसा ना भी आये तो अगले 14 महीने तक भारत अपना आयाद बिल चुका सकता है भारत का बढ़ता विदेशी मुद्रा भंडार आर्थिक संपन्ता को बताने के लिए काफी है इसे ये साबित होता है कि मोधी सरकार की कदमों का सकरात्म कसर दिख रहा है अब आपको बताते हैं आखे विदेशी मुद्रा भंडार में बढ़ोत्री की वज़ा क्या है सबसे पहले तो बढ़ोत्री की बढ़ी वज़ा है आयात में कमी पिछले कुछ महीनों में सस्ते कच्चे तेल की वज़ा से आयात में घटा है करोना की वजह से सोने के आयात में कमी आई है, कच्चे तेल और सोने के आयात में बड़ी हिस्सेदारी विदेशी मुद्रा भंडार में बढ़ोत्री की वजह है, विदेशी निवेश का बढ़ना और भारत ने पिछले कुछ महीने में फॉरन पोर्टफोलियो इंवेस्मेंट और फॉरन डिरेक्ट इंवेस्मेंट में भी बढ़ोत्री होना, सरकारी डेटा के मताबिक करोना काल में भारत में 22 अरब दॉलर का विदेशी निवेश हुआ है, करोना काल में जहां दुनिया की बड़े बड़े विदेश और देसी निवेश लाने में काम्याब हुई हैं क आज आपल जैसी कम्पनियां भारत में निवेश कर रही हैं, अब आपको विदेशी मुद्रा भंडार बढ़ने से क्या फायदा होगा ये बता देते हैं तरसल विदेशी मुद्रा भंडार बढ़ने से डॉलर के मुकाबले रुपया मजबूत होगा सेन या ज़रूरी सामान खरीदने के लिए तुरंत फैसला लिया जा सकता है विदेशी निवेशक और ज़्यादा आकर्शित होंगे ये आर्थिक मजबूती को दर्शाता है फॉरेक्स रिजर्व को निवेश करने पर देश को ब्यास से रूप में अच्छी कमाई होती है फॉरेक्स रिजर्व पर भारत की कितनी कमाई हुए है इसका खुलासा आर्ब्याई ने नहीं किया विदेशी मुद्रा भंडार के मामले में भारत की रैंकिंग में भी सुधार हुआ है फॉरेक्स रिजर्व के मामल में दुनिया में भारत का पांचवा स्थान है करोना संकट के बीश विदेशी मुद्रा भंडार में बढ़ोत्री मोधी सरकार की बड़ी उपलब्ती माना जा सकता है नर्भर भारत मुहिम से भी आने वाले समय में विदेशी मुद्रा भंडार में बढ़ोत्री की उम्मी जताई जारी क्योंकि इससे इंपोर्ट बिल में गिरावट आएगी क्योंकि लोग भारत में बने सामान को तवज्जो देंगे